अब आपको आवाज की कॉपी करके आउडियो फ्रॉड कैसे होता ये भी बताता हूँ आजकल मार्केट में एक नए तरह का आनलाइन फ्रॉड आया हुआ है इसका नाम है वॉइस क्लोनिंग फ्रॉड इसमें साइबर ठग एयाई की मदद से आपकी आवाज की हुबा हु कॉपी कर ले रहे मतलब फोन पर बात करने के दौरान आपकी आवाज बात करने का तरीका सब कुछ कॉपी हो जाएगा इसके बाद ये लोग आपके परिवार, रिष्टेदार या किसी दोस्त को फोन करेंगे और आपकी आवाज में उससे कहेंगे कि आप किसी मुसीबत में फस गए हैं आपका मुबाय खराब हो गया और अचानक पैसे की जरूरत पड़ गई अब आपको तो लगए है कि आवाज तो सेम है तो आप इसके लिए अलग से बार-कोर्ट भेज देंगे आपको क्यूंकि आपका पोन तो काम नहीं कर रा है वो यही बोलेगा कि भाई मैं मुसीबत में फसा हु ओं मेरा फोन काम ने तो फ़लाने के नंवर से बेज रहा हूँ तो आपको शक भी नहीं होगा कि दूसरे नंवर से बार कोड क्यों आ रहा है इस जल्दवादी में आपके परिवार के लोग या दोस पैसा ट्रांसफर कर दें कियोंके आवाज वही है जो आपकी है ये तो सिर्फ एक उधारण है ये साइबर ठग आपकी आवाज को कॉपी करके बहुत से बहाने बता कर पैसा ट्रांसफर करवाते हैं जैसे एक्सिडेंट हो गया पर्स चोरी हो गया है इसके लावा ये ठग इस नकली आवाज से डेवेट या क्रेडिट कार्ड की डीटेल भी पूछ लेते हैं घर पे मान लिजाए आपके पती की आवाज में फोन आया है कि सुनो जरा वो क्रेडिट कारड का डीटेल बताना मेरा आज लिखना भूल गया हूँ या लाना भूल गया हूँ आपने बता दिया हो गया करण आवास सुनकर यह भरोसा ही नहीं था कि कोई और बोल रहा है तो इसलिए कर इस तरह का कोई फोन आपके पास दूसरे नमबर से आ रहा है जिसमें आपको अपना फोन कर रहा है और कहरा है कि मेरे साथ यह वो गया मदग करो पैसा दो तो उसको बोलिये रखो और फिर अपने रिश्टिदार के खुद के नंबर पे फोन कीजिए कि तुमने ऐसा फोन किया था कि नहीं इस फ्रॉड के बारे में आप में से बहुत से लोग जानते भी नहीं होगे इसमें 85% लोग इस फ्रॉड का शिकार हो गए 4000 लोगों पे सर्वे हुआ इसमें 85% लोग इस फ्रॉड का शिकार हो गए यानि ये लोग पहचान ही नहीं पाए कि फोन करने वाला कोई अपना नहीं बलकी ठाग है सोचिए कितनी सेम आवाज होती हो 4000 में से 85% लोग फ्रॉड इसके लावा करीब 2000 लोग ऐसे थे जिन्होंने 50,000 रुपे ट्रांस्वर भी कर दिये इन 4000 लोगों में से 46% लोगों को माता पिता की आवाज में कॉल आई थी 34% को पत्री के आवाज में कॉल आई थी और 20% लोगों को उनके बच्चों के आवाज में कॉल की गई थी तो अगली बार बहुत ध्यान रखिए ये AI ये सब चीज़ें जो आ रही है ये इस तरह का खत्रा भी पैदा कर रही है फोन आए मदद के लिए तो काट के खुद फोन लगाईए और पता कीजिए कि वही आदमी है कि ने जिसके आवाज बताई चाहिए